Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम dew के बारे में पढ़ेंगे, ओस के बारे में कि कैसे dew बनती है और वो सारी चीजें। dew, ओस जो है, ओस के साथ में आपने देखा होगा बहुत सारे मेटाफर जोड़े जाते हैं, ठीक है। एक मुझे जैसे ध्यान आ गया कि life is like a dew dancing on the edge of the grass, ठीक है। तो आपने ओस की बूंदें देखी होगी ना, पार्क में सुबह देखने को मिलती है, क्रिकेट फील्ड पे हमें देखने को मिलती है, सारा सब कुछ। तो dew का फॉर्मेशन कैसे होता है, chapter से कनेक्ट करो, water in the atmosphere. अब dew जो है वो atmosphere में ही है, atmosphere में वाटर कैसे बनता है, कहां से आता है, वो पूरी कहानी आपको यहां पे समझना है, ठीक है। तो जो atmosphere में वाटर आता है तो एक फॉर्म dew का भी होता है, जैसे अभी फ्रॉस्ट, फॉग, मिस्ट, ये सारी चीजें भी पढ़ेंगे हम सब्सिक्वेंट वीडियोज में। इस वीडियो में हम dew के बारे में समझते हैं। तो when the moisture is deposited in the form of water droplets on cooler surface of solid objects, ठीक है, solid, uh, solid objects such as stones, grass blades and plant leaves is known as dew. क्या हो रहा है कि देखो, आपको यह पता है कि atmosphere के अंदर क्या है, मॉइस्चर है, वाटर वेपर्स हैं, ठीक है, ह्यूमिडिटी है। अब वो मॉइस्चर जब क्या होता है, वो मॉइस्चर जब ठंडे ऑब्जेक्ट्स के ऊपर, ठंडे सॉलिड ऑब्जेक्ट्स के ऊपर, ठंडे सरफेस के ऊपर डिपॉजिट होने लगता है। और ठंडे सरफेस के ऊपर क्यों डिपॉजिट होता है वो भी समझाऊंगा मैं, ठीक है। जैसे आपने पिछले वीडियो में क्या देखा कि कंडेंसेशन कहां हो रहा है, कि जहां टेम्परेचर कम हो रहा है, ऊपर जाओगे टेम्परेचर कम हो जाएगा, और टेम्परेचर कम हो जाएगा तो वो जो मॉइस्चर है, वो जो वाटर वेपर है, वो क्या होने लगेंगे, वो एक हाइड्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई के आजू बाजू बैठने लगेंगे। पढ़ा था हमने पिछले वीडियो में। तो अब यहां पे लेकिन dew के केस में क्या होता है कि मॉइस्चर जो ऊपर नहीं जा रहा है, ठंडा होने के लिए ऊपर नहीं जा रहा है, कंडेंसेशन ऊपर नहीं होगा। आप क्या देख रहे हैं, सरफेस के पास ही जो कूलर ऑब्जेक्ट है, कूलर ऑब्जेक्ट के ऊपर क्यों होगा, क्योंकि रिलेटिविटी है ना यहाँ पे। रिलेटिविटी क्या है कि जितना atmosphere के अंदर जो वाटर वेपर्स हैं वो और ठंडे होंगे तो वही कंडेंस हो जाएंगे। तो कूलर ऑब्जेक्ट क्या है, और ठंडा है, तो और ठंडे होंगे तो वो उसी के ऊपर क्या हो जाएंगे, डिपॉजिट हो जाएंगे, ठीक है। तो rather than nuclei in air above the surface, तो जो हमने कंडेंसेशन के केस में देखा था क्या कि, अ, सरफेस के ऊपर जो एयर है उसके अंदर न्यूक्लियाई और न्यूक्लियर के, न्यूक्लियाई के आजू बाजू जब कंडेंसेशन होता है ऊपर चले जाते हैं, टेम्परेचर कम हो जाता है। तो एक तरीका वो है पानी के कंडेंस होने का। दूसरा तरीका जो है, जो आपको dew कहा जाता है जिसे स्पेसिफिकली, वो क्या है कि जो मॉइस्चर है atmosphere में वो अपने से रिलेटिव कोल्ड सरफेस के ऊपर, के पास जब जाता है मॉइस्चर, तो वो कोल्ड सरफेस से इंटरेक्ट होने के बाद और ठंडा होता है और वो वहीं पे डिपॉजिट हो जाता है moisture in the form of water droplet, ठीक है। और वो दिखने में बड़ा सुंदर लगता है, इस तरह से उसे क्या कहा जाता है, dew कहा जाता है। Nature is full of blessings, आप देखोगे तो एक से एक बढ़ के चीज है वहां पे। तो ये dew समझ में आया। The ideal condition for its formation are clear sky, calm air, ठीक है, बहुत तेज हवा चल रही होगी तो क्या होगी, फिर वो हवा मूवमेंट ज्यादा होगा हवा का तो वो और मॉइस्चर ले लेगी, सेचुरेशन पॉइंट लेट आएगा उसका, ठीक है। यहां पे आपको क्या समझना है, आइडियल कंडीशन क्या है, फॉर्मेशन ऑफ क्लियर स्काई, कोई क्लाउड्स वगैरह ना हो ज्यादा, Calm air, high relative humidity, high relative humidity होना चाहिए कि इधर ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो कोल्ड सरफेस के साथ इंटरेक्ट करने के बाद क्या होगा कि वो मॉइस्चर वहां पे डिपॉजिट होने लगेगा। And cold and long nights, ठीक है, कोल्ड एंड लॉन्ग नाइट्स मतलब क्या है कि जब लंबा समय रहेगा ना, जब एक जैसे आप देखते हैं कि दिन भर भी मॉइस्चर रहता है विंटर्स में, लेकिन रात में क्या हो जाता है विंटर्स में, जैसे अगर आप देखोगे कि रात में टेम्परेचर और डिप हो जाता है, तो वो जो कंडेंसेशन के लिए वो कह सकते हैं जो सेचुरेशन पॉइंट है ना, वो क्या हो जाता है, एयर मास का सेचुरेशन पॉइंट और जल्दी आता है, या फिर कह सकते हैं कि एयर मास सेचुरेट हो जाती है कि वो और ज्यादा मॉइस्चर नहीं रख सकती है, और वो जब क्या कह सकते हैं कोल्ड सरफेस के साथ इंटरेक्ट करती है तो वो जितना उसके अंदर मॉइस्चर था वो सारा का सारा कन्वर्ट हो जाता है किसमें, वाटर ड्रॉपलेट में। फाइन, एक चीज यहां पे ये ध्यान रखना है क्योंकि ये Next Video में फिर हम जो अगला टॉपिक पढ़ेंगे जैसे फ्रॉस्ट, तो उससे कनेक्टेड है। For the formation of dew it is necessary that the dew point is above the freezing point. Above the freezing point, freezing point क्या है, zero degree Celsius. Zero degree Celsius के नीचे जाओगे तो बर्फ जमने लगती है, ठीक है। इसके ऊपर जो टाइम मतलब रहता है, इसके ऊपर जो टेम्परेचर रहता है, तो इसके ऊपर ही क्या होता है, dew बनती है। dew पॉइंट जो होना चाहिए ना, dew पॉइंट क्या है कि the temperature at which the saturation takes place. Saturation जो होता चाहिए एयर मासेस का, ये मॉइस्चर का, वो क्या होना चाहिए, वो dew पॉइंट जो होना चाहिए उसका वो जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए। जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे होगा तो फ्रॉस्ट बन जाएगी। जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर ही अगर वो सेचुरेट हो जाएगी एयर मासेस, तभी वो क्या करेगी, सेचुरेट हो जाएगी तो वो वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाएगी। सेचुरेशन पॉइंट जो है फॉर्मेशन के लिए, dew के लिए, it is necessary that the dew point is the is above the freezing point. Freezing point zero degree Celsius से ऊपर होना चाहिए dew पॉइंट किसका, एयर मासेस का, तब वो क्या करती है, dew में कन्वर्ट हो जाती है। So this was all about dew. Next video में हम फ्रॉस्ट के बारे में पढ़ेंगे। I hope you found this video fruitful, ठीक है। Magnet Brains पर इसी तरह से Kindergarten से क्लास 12th तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.